ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको पौष पूर्णमासी के उपाय बता रहा हूँ। पौष पूर्णमासी के दिन आप भगवान कृष्ण की, भगवान शिव की किस प्रकार से पूजा करें, कौन से उपाय करें, इससे आपकी हर मनोकामना पूरी हो। आप सभी जानते हैं कि पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है। साथ ही पूर्णमासी के दिन महाकाल भोलेनाथ का पूजन भी किया जाता है। सुबह स्नान करते समय जल में गंगा जल और तिल डाल करके स्नान करें। उसके बाद में पीपल वृक्ष के नीचे पितरों के नाम से जल चढ़ा के आना है। पितरों के नाम से जल चढ़ाएं। पांच पीस पीली मिठाई की पीपल वृक्ष के नीचे चढ़ाएं। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं, उसमें तिल डालें, एक धागा लपेटें और पीपल वृक्ष की सात परिक्रमा करें। उसके बाद में भगवान शिव का अभिषेक करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव को इस दिन खीर का प्रसाद अर्पण करें। साथ ही आपको तुलसी माता की पूजा करनी है। तुलसी माता के सामने दीपक जलाएं। तुलसी माता के सामने दीपक जला करके तुलसी माता की परिक्रमा करें। थोड़े से चावल, हल्दी तुलसी के गमले में डालें। तुलसी पत्र लेकर के ग्यारह तुलसी पत्र लेकर के भगवान विष्णु को समर्पित करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, कृष्णाय वासुदेवाय हरि परमात्मने प्रणत क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। इन मंत्रों का जाप करते हुए इससे भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होगा। सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करें। साथ ही भगवान के सामने दीपक जला करके केले का प्रसाद भगवान को बेहद ही प्रिय है, भगवान को जरूर चढ़ाएं और फिर केले का प्रसाद आपको खाना भी चाहिए। कहते हैं कि प्रत्येक पूर्णमासी को जिनके घर में सत्यनारायण भगवान की कथा की जाती हो, वहाँ पर हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होता है। साथ ही भगवान की कृपा से जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर हो जाते हैं। पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन गौ माता की पूजा का भी बड़ा महत्व है। जो व्यक्ति इस दिन गौ माता का पूजन करते हैं, उन्हें पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है। जो व्यक्ति इस दिन पीपल वृक्ष की और बट वृक्ष की दोनों की पूजा करते हैं, उन्हें आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन mesh Rashi, Mithun Rashi, kark rashi, Singh Rashi, kanya rashi, Tula Rashi, dhanu rashi, makar rashi, Kumbh राशि, ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इस दिन ग्यारह चावल के दाने, एक पुष्प, ग्यारह या दो बेलपत्र भगवान शिव को जरूर समर्पित करें। भगवान के पूजा करने के बाद में नंदी जी के कान में अपनी इच्छा बोले, भगवान को खीर का प्रसाद अर्पण करें, चौमुखी दीपक जलाएं, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। यह उपाय बेहद ही ज़्यादा चमत्कारी है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।